जागे जागे रहते थे सोए रहते थे होती थी प्यार की बातें कभी तनहाई में कभी पुरवाई में होती थी रोज मुलकातें नमस्कार साथियों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का PVR Study में एक नई प्रीक्टिस कर रहा हूँ जैसे कि आपने सुना पेसुरों की आवाज जैसी लेकिन फिर भी कोसिस करने चाहिए बताइए का जरूर कमेंट करके कैसे लगा एक्चुली अभी मार्केट गये थे आ रहे थे तो एक ट्रक में बजता हुआ जा रहा था तो मुझे इतना ही सुनाई पड़ा उतना ही याद हो गया और थोड़ा भा कुश्चन नंबर थार्ड से सुरू करेंगे ध्यान दीजिएगा कुश्चन स्क्रीन पर दिख रहा पीछे प्रहा अकृति 12.21 में चायंकित भाग का छेत्रफल गयाद कीजिए यदि ABCD भूजा 14 सेंटीमेटर है मतलब जो यह स्कॉयर आपको दिख रहा है वह 14 सेंटीमेट सेंटीमेटर का क्या एक स्कॉयर वर्ग है और APD तथा दो आर्ध्वृत हां जिने बोलते हैं सेंटीमी सरकल यह यह इनिंए आपको जो area एउसको आपको area find करनी है और जू स coffee as demonstrations 14ри 14resendre उसमें 27 अर्कल दिखाता हूँ इसको अगर मैं किनारे कर दूँन तो आप देशी क्यों निकालना है समझो इसका यह जहां तक दिख़ए आपको है ना तिकोन ना टाइप का ऐसे और इसका भी यह इतना एरिया हमें फाइंड करनी है तो देखो भाई यहां पे जुगाड लगाओ जुगाड से ही पूरा देश चल रहा है जुगाड लगाओ वह कौन सा जुगाड है समझो जुगाड लगान कितने हारदी लगेन फिट किरी और रंग चोखा हुए तो चलो कर लेते हैं लिखो हिंदी मीडिया मोले लिखेंगे वर्ग का छेत्रफल माइनस दो गुड़े अर्धबृत का छेत्रफल यानि अर्धबृत के छेत्रफल को दो से गुड़ा करेंगे क्यों क्योंकि हमारे प तो इंटू अप से में सरकल ओके तो मैं इंग्लीज में लिख देता हूं नियुक्त लिख दिया क्योंकि हिंदी मीडियम वाले हमारे कुछ जादा नराज हो जाते हैं ठीक है सुन तो लिए व दुनों लेंग्वेज में तो रख दो भईया चेत्रफल रख दो बाबू वर् और गरद तो बुजा का स्कॉर या शूत proven bore बिलुका मैं या लिख देता हूं पूजा का स्कॉर इंगलीजो वाले लिखेंगे साइडी स्कॉयर अगे 2 into R the rhythm means semi circle इसका जो area होता क्या होता है इस circle का area pi r square semi circle मतलब आधा यानि pi r square का half ओके, done, चलो इसी में आप सारे मान को put कर दीजी आपका answer दोड के खट से आ जाएगा इसकी जो side दी है राजा कितना दी है 14 दी है तो आप 14 का square कर दोगे minus 2 into pi की value 22 upon 7 into r r means radius आप ध्यान दो, अगर ये पूरा-पूरा 14 cm है और ये semi circle है, तो ये इतना कितना होगा, 7 होगा, तो इतना ये भी 7 होगा बोलो मैं सही बोल रहा हूँ ना यानि यहाँ से r का मान हम कितना रख देंगे भाईया, 7 रख देंगे बाबु कितना, 7 तो ये आपका ये r का इसको आ रहा है नी 7 into 7, ठीक है clear, लेकिन एक चीज गड़बढवा रहे हो, नीचे एक दो भी लिखा था, ये दो यहाँ, इसको मत छोड़ना नहीं तो ये साब गड़बढ़ाए देगा, हाँ ठीक है, चलो अब देखो एक चीज समझो, इसको चाहे तो हम दो इसके नीचे लिखते हैं, तो थोड़ा जाद आच्छा लगेगा, साइड में, बाकी यहाँ भी लिख सकते हो, पूरे के नीचे है वो हाल करना है ये आपका 196 हा जाएगा माइनस, ये देखो दो से ये दो कैंसिल हो जाएगा, ये साथ से साथ कैंसिल हो जाएगा, इसका मल्टीपल करोगे 154 हा जाएगा, इसको सब्ट्रेक करोगे 42 सेंटीमेटर का इसको आर आपका अंसर हाजएगा क्यों, कोई मुसीबत नहीं ना, पटा पट लिखिए नेक्स कुश्चन दिखा, ये अगला सेंसर नहीं लिजिए, बस कभी-कभी कुछ काम किसी को जलाने के लिए भी कर देना चाहिए, जैसे मैंने आज गाना गा दिया, है ना नेक्स कुश्चन अगर नहीं लिखा था आपने तो वीडियो को थोड़ा पीछे करके लिख लीजिएगा ठीक है पीछे करके लिख लिजिए अगला कोश्चन देखिए क्या कहरा है, दिख रहा है ना चलो इतना मौका बहुत था आपको लिखने के लिए अगले कुश्चन में कहरा साथियों कि आकरिती 12.22 में छायंकित भाग का छेतरफल ग्याद कीजिए जहां 12 सेंटीमीटर भूजा वाले एक संभाह उतिरभूज O, A, B के सीर्स O को केंद्र मान कर 6 सेंटीमीटर तृज्जा वाला एक बृत्तिय चाप खींचा गया है यानि चायंकित भाग का आप से एरिया पूछा है कर लोगे न ऐसे तो मैं इंट्रोड़क्शन वाले पार्ट में भी बताया हूं मैं एक कोईश्चन आपको होमवर्ग दे रहा हूं बस बिल्कुल टेंसन मत लेना कमेंट करके बताओ कर लोगे कि नहीं नहीं आएगा तो बता यह बहुत आसान है बच्चों कह रहा है कि चार सेंटीमीटर भूजा वाले एक वर्ग के परतेक कोने से एक सेंटीमीटर वाली तिरिज्या वाली बित्त का एक चतुर्थांस काटा गया है चतुर्थांस को इंग्लिज ने क्वाड्रेंट बोलते हैं ठीक है आपने पढ़ा इदर यह चोता इदर वाई डैस इधर एक सदस यादा है कुछ है तो वही चीज है चतुर्थांस काटा गया मतलब ऐसे कि आपको फिगर में भी दीखरा ठीक है और बीच में दो सेंटीमीटर ब्यास का एक व्रित्त काटा गया है जैसा कि इस फिगर में दिखाया गया जो आपको दिख रहा है तो कह रहा है कि वर्ग के सेस भाग का छेतफल ग्याद कीजिए यानि जो इतना कुछ कटने पिटने के बाद बचा है उसका एरिया पूछ रहा है यह पहले एक इसको आयर था इसमें कोना इधर काट लिया एक इधर ऐसे से काट के बीच में से एक बृत भ किल्कुल भी न रहो कि पंका जी का कमेंट आ रहा है राहूल का कमेंट आ रहा है जो भी बच्चे जुड़े हैं स्टेटस किंग का कमेंट आ रहा है सूरज स्टडी अखले स्यादो प्रीतम विश्वास और आदर्स पाल जी कभी कमेंट आ रहा है सैल गौर का कमेंट आरा प पहले दिन जुड़े हैं तो आप देली आएंगे तो हम आपको चरूर देखेंगे ठीक है कमेंट सब का आ रहा है चलिए बात करते हैं कोईश्चन हलके दिखो बच्चा जो पूरा पूरा question है न isquar उसमें से कुछ भाग काटकाट निकाल लिए गये हम एक काम करेंगे पूरे पूरे square के छेत्रफल से अगर हम इस काटे गए भाग के छेत्रफल को घटा ले तो हमें वू मिल जाएगा जो हमें लिखिये के गुंश्यों में क्या कहा रहा था । एक ए रीटास भागद ग्यात कीजिए ना लिको कि वर्गिसे सभाहग चेटरफल बराबर र में रीध़ का च्छेटरफल बराबर उर्ग च्रुद्र माइनस उनका क्या करोगे, multiple कर दोगे फूर से, ठीक है, यह फिर ऐसा कर सकते हो, 4 into चतुर्थांस, यानि उन छोटे-छोटे चतुर्थांस हो का area, ओके, इंगलिस वाले कैसे लिखेंगे, सुन लो, समझ लो, इंगलिस वालों के लिए तुम आने लिखी दिया है, देख लीजिए, area of remaining portion equal area of square, यानि इस पूरे square का area, minus area of 4 quadrant, जो छोटे-छोटे पार्ट पढ़ा होगा, तो मैंने आपको उसमें quadrant का area निकालना बताया था, क्या बताया था, theta upon 360 into ये पाई आर का square, ये बताया था, अगर आपको याद हो तो, बताया था न, लेकिन इसमें एक चीज ये है, वो क्या है, थोड़ा सा धूरा है, हम इसमें से area आप quadrant तो लेकिन इस circle का भी area इसमें से घटाएंगे बावू, ठीक है, तो आप इसमें एक चीज और लिख लो भी पहले, area of circle, इसी में से minus करो, देखो यहाँ पर देखो एक चीज यहाँ पर छूट रहा था, इसी के बाद हमारे में जगा नहीं है, तो हम नीचे लिख देते हैं, या area of square side का square, minus area of 4 quadrant, यह आपका theta into 360, और pi r का square, इसको आप 4 से multiple करोगे, क्योंकि 4 का निकालना है, area of circle, pi r का square, ठीक है, यही तो होता है न, चलो, side इसमें 4 cm दिया था बेटा बाबू, तो यह 4 का square minus theta, देखो इस तरह से जो होता है, आपको मालूम है, इस पर 90 का कोड बनता है, क्यों, भई, 90 का कोड बनता है, बनता है न, यहाँ पर 90 का कोड बनता है, यहाँ पर हर एक कोड पर क्या आओगा, 90 का angle बनेगा, तो angle यहनी theta क value आपका 90 हो जाएगा, अपान 360, ठीक है, पाई कमान 22 बटा साथ, और आर, आर मिंस radius, रेडियस तो 11 cm है, कुष्चन में भी कहा गया था, एक एक सेंटीमीटर तरिज्या का बिर्ट काटा गया है न, तो 1 है, इन्टु 1, यह हो गया, इनको 4 से multiple कर लो बाबू, बाबू, बा रेडियस इसका भी 1 cm होगा, यहनि इसका भी क्या हो जाएगा, 1 into 1, clear, हल कर लीजिए, 0 से 0 कट जाएगा, 9 से इसको काटोगे, 9.36, 4 आएगा, इस 4 से आप इस 4 को काट सकते हो, गुड़ा में है, ठीक है, यह आपका 16 हो जाएगा, माइनस, ध्यान देना, यह 22 बटा 7 बचा पर यह दोनों जूड़ जाएंगे, ठीक है, यह दोनों जूड़ जाएंगे, तो आप इनको ले चलो, उधर साइड में हल कर लो, इनको हटा दो कोईश्चन को, आओ देखो, यह जूड़ जाएंगे भईया, तो यह 16 माइनस 44 अपान 7, बोलो, इसमें कोई दिक्कत नहीं न ठीक है, यहां के बाद में मैं ले जाके इसे वहां हल कर ले रहा हूँ, ऐसे ही इसको बराबर कर लो आप लो, ठीक है, इसके नीचे 1 लिख लीजिए, इसको आप घटा लेंगे, LCM लेंगे, तो 7 आएगा, 167 112 माइनस 44, इक्वल आपका कितना आएगा, 68 ना, 68, अपान 7 सें साट ले लीजिए, या फिर नोट कर लीजिए, कुछ भी कहना है तो बताइए, अगर आप इस कलास को पूरे एक एक गंटा की कलास देखना चाहते हो, बड़ी बड़ी कलास, तो आप PVR स्टड़ी एप डाउनलोड करके प्रीमियम कोर्स को भी जोईन कर सकते हो, या फिर आ कलास को जादा फिर जादा सेर करो, अगर कलास में सौ सो बच्चे आते हैं, दो दो सो बच्चे, तो यह पूरे एक एक दो दो गंटे का लाइप से सन होगा, ठीक है, तो बस इस कलास में इतना ही, और नेक्ट कुश्चन नेक्ट कलास में तब तक के लिए जैहिन,